गौर्मन पॉलोटेकनिक नानकपूर में आपका स्वागत है। यह पॉलोटेकनिक जिला पंचकुलाम के अंतरगत तहसील कालका गाउन नानकपूर में 10 एकड में फैला हुआ है। यह संस्थान काफी सावसुत्रा हरा भरा वह पल्यूशन फ्री है। इस संस्थान की शुर्वासन 2018 में हुई थी। वह इस समय इस संस्थान में 5 कोर्स चल रहे हैं जैसे की सिविल एंजिनरिंग, इलेक्टिकल एंजिनरिंग, मकानिकल एंजिनरिंग, कम्प्यूटर एंजिनरिंग, वह इलेक्ट्रोनिक एंड कॉम्निकेशन एंजिनरिंग। ट्रेनिंग औन सोलर स्टडी लाम वर्क्शोप का योजन किया जिसमें संस्थान के स्टाफ मेंबर्स वो स्टूडेंट्स ने सोलर स्टडी लाम को असेंबल करना और उसकी वर्किंग को सिखा इसी सिलसिले में इस पोलो टेक्निक को IIT बॉंबे से अप्रिशेशन लेटर भी म काम कर रहा है वह हर महीने एलेक्ट्रिसिटी बिल में 20 से 25,000 की बचत हो रही है गौर्मन पोलो टेक्निक नानकपूर ने वर्ष 2020 में कोविड-19 के दौरान एक ओनलाइन नैशनल लेवल एनरजी कंजर्वेशन क्वीज का योजन किया था जिसमें हर्याना स्टेट के साथ सा सारे भारत से लगभग 1500 पार्टिस्पेंट्स ने भाग लिया था वर्ष 2020 में ही एक नैशनल लेवल एनरजी कंजर्वेशन वीक सेलिब्रेट किया गया जिसमें सभी स्टूडेंट वो स्टाफ ने बढ़ चड़ कर भाग लिया वह पॉलो टेक्निक के आसपास के गाउं में एनरजी सेविंग के महत्व को समझाया सीविल इंजिनरिंग डिपार्टमेंट ने नानकपूर गाह वो आसपास के कस्वों में तलाबों को फून जीवित करने का प्रयास कर रहे हैं ताकि वोटर लेवल जो काफी नीचे चला गया है वह सुधार हो सके यह संस्थान प्लेस एमी, सीपेट, सिग्नम, वीनस इत्यादी के साथ MOU भी किया है गौर्नमेंट पोलो टेकनिक नानकपूर के स्टूडेंट्स ने स्पोर्ट में भी बढ़ चड़ कर भाग लिया है और उन्होंने पूरे हरियाना में थर्ड पोजिशन हासिल की है इस अंस्थान ने शोशल व पांगन की साफसफाई और हर्याली से भरपूर बनाया है इस सभी अलीजिवर स्टूडेंट्स को 100% प्लेस्मेंट हो चुकी है आंत में यह कहना उचित होगा कि यह ही विध्यार्थियों वह समाज के कल्यान के लिए इसी तरह के कार्यों का प्रियास जारी रखेगा